को बताना चाहते हैं कि अब वक्त है इस हफ्ते के नॉमिनेशंस की प्रक्रिया का।
हो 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 हो।
बिग बॉस हाउस में आते ही टीवी वर्ल्ड की धाकड़ actress Kavita Kaushik full on action में आ गई हैं। कविता कौशिक ने घर में आते ही सभी घर वालों की क्लास लेनी शुरू कर दी है। दरअसल बीते एपिसोड में सलमान खान ने कविता को घर का कैप्टन बना दिया, इसलिए वह पहले दिन ही सभी सदस्यों को अपनी उंगलियों पर नचाती हुई नजर आईं। रविवार को प्रसारित हुए एपिसोड में दिखाया गया कि घर में 3 नए सदस्यों की वाइल्ड कार्ड एंट्री हुई। कविता कौशिक, नैना सिंह और शार्दुल पंडित ने घर में दाखिल होते ही पुराने कंटेस्टेंट को टक्कर देना शुरू कर दिया है। बीते एपिसोड में दिखाया गया कि सलमान खान घर के सदस्यों से नए सदस्यों में से एक नाम लेने को कहते हैं, जिसे रेड जोन में पवित्रा और एजाज खान के साथ रहना होगा। इस दौरान 4 सदस्य नैना सिंह और 4 सदस्य शार्दुल पंडित का नाम लेते हैं, लेकिन इन सब के बीच rubina dilaik ने कविता कौशिक का नाम लिया। इसके बाद शो के होस्ट सलमान खान एक और ट्विस्ट लेकर आए। घर के अंदर एंट्री लेने वाली नई सदस्य कविता कौशिक को सीधे कैप्टन बना दिया गया। वहीं बीते एपिसोड में बिग बॉस के घर में नोरा फतेही और गुरु रंधावा की एंट्री होती है, जिसके बाद घर का माहौल बदल जाता है। गुरु और नोरा घर वालों से बात करते हैं, जिसके बाद नोरा मेल कंटेस्टेंट से कहती हैं कि घर में उनके दिल की रानी कौन है। इस पर घर में मौजूद मेल कंटेस्टेंट जवाब देते हैं। वहीं आने वाले एपिसोड में ज़बरदस्त घमासान देखने को मिलने वाला है। दरअसल बिग बॉस 14 में nomination की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। nomination में राहुल वैद्य जान कुमार सानू को नॉमिनेट करते हैं और कहते हैं, मैं जान कुमार सानू को नॉमिनेट करना चाहूँगा क्योंकि मुझे नेपोटिज्म से सख्त नफरत है। ये सुनकर सभी घर वाले शॉक्ड रह जाते हैं।
जिसको मैं नॉमिनेट करना चाहता हूं वो है जान, because मुझे नेपोटिज्म से सख्त नफरत है।
निशांत मलकानी भी राहुल वैद्य को समझाते हैं और कहते हैं कि उन्होंने नेपोटिज्म वाली बात जो बोली है वह गलत है।
नेपोटिज्म की जरूरत नहीं थी यहाँ टॉपिक छेड़ने की। ये बंदा खुद अपने दम पे आया है। नेपोटिज्म वाली बात बहुत ही बेतुकी थी मेरे भाई।
सुनो, तुमने कलाकार को गाली दिया।
समझी ना, इतना सुपीरियरिटी।
देश और दुनिया की सबसे पहले खबर पाने के लिए हमारे चैनल Alive24 News को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।